Dust on the mountain, Ruskin Bond द्वारा लिखी गई ये कहानी इंग्लिश में आज मैं आपको हिंदी में सुनाने वाली हूँ। Dust on the mountain मतलब पहाड़ों पर धूल। Ammu&You चैनल पर मैं हूं अम्मू और ये वाली कहानी खास किसी के रिक्वेस्ट पर मैं आप लोगों को हिंदी में सुनाने के लिए तैयार हूं। तो आप तैयार हैं? चलिए सुनते हैं Dust on the Mountain, पहाड़ों पर धूल, Ruskin Bond द्वारा लिखी गई कहानी। Tehri Garhwal के एक छोटे से गांव में Bisnu अपनी छोटी बहन के साथ रहता था। अब पहाड़ों में उस साल बहुत कम बारिश हुई थी और उसकी उसी साल शीत काल में बहुत ही कम बर्फ पड़ी थी, जिसकी वजह से जितने भी फलों के बगीचे थे उनमें बहुत कम फल आए थे। सारी नदियां, झरने सब ऊपर से जो आते थे, बर्फ पिघल कर जो बहते थे, वे सब सूख गए थे, उनमें पानी ही नहीं था। तो वहां पर गांव वालों को पानी की बहुत ज्यादा समस्या हो रही थी। अब वो अपना गुजारा कैसे करते? अपना गुजारा तो वो केवल खेती-बाड़ी से करते थे, फल उगा के करते थे, थोड़ी बहुत सब्जियां उगाते थे। अब जब पानी की ही इतनी कमी हो तो कैसे उगाएं वो? तो Bisnu भी बहुत परेशान था और अपनी, अपने परिवार को बचाने के लिए सबको लेकर Mussouri चला गया। उसके परिवार वाले बिल्कुल भी नहीं तैयार थे कि Bisnu Mussouri जाए, लेकिन Bisnu ने कहा, आप नहीं जाना चाहते हो तो ठीक है, आप लोग गांव में रहो, मैं जाता हूँ Mussouri में, मैं थोड़ा काम करूँगा, क्योंकि गर्मियों के समय में वहाँ पर बहुत लोग घूमने आते हैं, पर्यटक आते हैं, और उन लोगों के साथ काम करके शायद मैं थोड़ा सा पैसा कमा लूं। हो सकता है किसी सिनेमा घर में मुझे, अ, चाय बेचने वाली नौकरी मिल जाए, मैं चाय वाले का काम कर लूं। अब वो वहाँ पर अपने परिवार की इच्छा के खिलाफ अकेले जाता है और वहाँ पर जाकर दो लड़के Chittru और बाली से दोस्ती होती है। बहुत ही जल्दी वो तीनों एक साथ अपना, अपने अपने काम को ढूंढने में लग जाते हैं।
अब Chittru और Bisnu तो बहुत गहरे दोस्त बन जाते हैं, क्योंकि वो लोग एक गलियारे में रात के समय अकेले एक ही साथ सोते थे। उनका कोई घर तो था नहीं, और वहां पर इतनी ठंडी हवा आती थी रात को, बिल्कुल पहाड़ों से निकलकर तेज बहती हुई हवा वहां पर चलती थी और उस ठंडी हवा में Bisnu और उसका वो दोस्त Chittru दोनों वहीं सोते थे। चाय वाय बेच के थोड़ा बहुत पैसा कमाते थे। अब Bisnu उसी में खुश था, संतुष्ट था कि कम से कम कुछ तो पैसा मिल रहा है। लेकिन जैसे ही सितंबर का महीना आया तो जाड़ों की शुरुआत होने लगी। जाड़ों की शुरुआत होने लगी तो सिनेमा घर सब बंद होने लगे, क्योंकि पर्यटक सब वापस जाने लगे। अब बाली तो दिल्ली चला गया। बाली ने कहा, भाई मैं तो काम की तलाश में दिल्ली जा रहा हूं। और Chittru और Bisnu ने सोचा कि कहीं पर जाकर किसी खान में काम करें जिससे कि थोड़ा पैसा मिले। कहीं पर भी खनिजों की खान में। वहां पर जो उनका कॉन्ट्रैक्टर था उसने Chittru को तो रख लिया, लेकिन Bisnu को रखने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि Bisnu ने अपनी जो उम्र बताई थी उस उम्र के हिसाब से वह खान में काम करने के योग्य नहीं था। हर जगह काम करने वाले बच्चों की एक नियत उम्र होती है। Bisnu उससे छोटा था, इसलिए वहां पर उसे काम न मिला। अब उसकी वो बुरी हालत देखकर वहां पर एक सरदार जी थे जो कि truck के मालिक थे, उनका नाम था Pritam. उन्होंने अपने truck में क्लीनर के रूप में Bisnu को रख लिया। अब Bisnu को वो तनख्वाह भी देने लगे और Bisnu से उनको लगाव भी हो गया। दोनों जहां पर भी खनिज का काम होता, खुदाई का काम होता या पहाड़ों पर पहाड़ों को फोड़ने का काम होता, पेड़ों को काटने का काम होता, ये सब काम, इन सब कामों से लाइम पाउडर निकलता था। मतलब चट्टाने हमारे जितनी भी रॉक्स हैं वो सब खनिजों से बने हैं। जब उनको फोड़ा जाता तो लाइम पाउडर चारों तरफ मिलता। अब Bisnu को बहुत ही खराब लग रहा था कि इतने सब काम की वजह से पहाड़ की हरियाली चली जा रही है, क्योंकि पेड़ पौधे कट रहे हैं। पेड़ पौधे कट रहे हैं, क्यों कट रहे हैं? क्योंकि वहां पर सड़कें बननी हैं, कारखाने लगने हैं। और पेड़ कटने के बाद वहां पर सारी हरियाली की जगह सब धूल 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 हो रहा था। अब एक दिन एक खच्चर को बचाने के चक्कर में। एक खच्चर क्या होता है? जो घोड़ा होता है ना, घोड़े का ही एक, घोड़े की ही एक अलग जाति होती है, उसे खच्चर कहते हैं। माल ढोने के काम में वो आता है। अब ये खच्चर रास्ते में चल रहा था। ऐसा माना जाता है कि खच्चर की बुद्धि शायद थोड़ी सी कम होती है, तो वो माल लेकर चल रहा था और वो सामने से ट्रक देख नहीं पाया और ट्रक के नीचे आने लगा था, लेकिन उसको बचाने के चक्कर में Bisnu ने ट्रक घुमाया और ट्रक लुढ़कता हुआ जाकर खाई में गिर गया। ये तो गनीमत थी कि खाई में गिरकर एक बड़े से पेड़ पे जाकर वह ट्रक अटक गया। किसी तरह से Bisnu और जो बाकी दूसरे उसमें ट्रक में लोग मजदूर भरे थे, उन्होंने किसी तरह से वहां से निकलने की राह निकाली उस ट्रक के अंदर से। लेकिन जो Pritam था वह बुरी तरह से घायल हो गया। हॉस्पिटल में उसको ले जाया गया तो उसने जाके बोला, Bisnu ने बोला कि ये Pritam इसलिए घायल हुआ क्योंकि खाई में गिर गया था, लेकिन एक पेड़ ने उस ट्रक को बचा लिया और अगर वो पेड़ उस ट्रक को न बचाता तो सब के सब वहां पर मर जाते। जब Pritam का इलाज हुआ, अस्पताल में इलाज हुआ और वो थोड़ा ठीक हुआ, उसने जब ये पूरी बात सुनी और समझी कि किस तरह से एक पेड़ ने उनकी सबकी जान की रक्षा की थी, तो वो हैरान रह गया और उसने सोचा कि वो जो भी काम कर रहा है, ट्रक से सारे सामान को यहाँ से वहां पहुंचाता था, लेकिन वो सारे सामान पेड़ों को काटने के काम में आते थे, खनिज पदार्थ निकालने के काम आते थे, पहाड़ों को फोड़ने के काम आते थे और इन सब से पूरा का पूरा पहाड़ नष्ट हो रहा था, पेड़ पौधे नष्ट हो रहे थे। Pritam ने सोचा, पैसों के लिए मैं ये कर रहा हूँ, आज अगर ये वृक्ष हमारी ट्रक को न रोकता तो हम सब तो जिंदा भी नहीं होते, मेरे परिवार का क्या होता।
यह सोचकर उसकी आंखें खुल गईं और उसके ही नहीं, इस कहानी को, इस घटना को जिसने भी सुना, सबने पेड़ के महत्व को समझा कि किस तरह से मनुष्य अपनी लालच में अपने ही फायदे के लिए पहाड़ों को फोड़ता चला जा रहा है, पहाड़ों को नंगा करता जा रहा है। पहाड़ों ने जो वृक्ष के पेड़ पौधे का वस्त्र धारण किया हुआ है, सुंदर हरे भरे पहाड़ों को किस तरह से निवस्त करके धूल से भर रहे हैं। कौन? लालची मनुष्य, जो उनमें से कितने ही ऐसे हैं जो अपनी जरूरत के लिए ऐसा कर रहे हैं, अपने पेट की भूख को मिटाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने तब सोचा कि और भी तो तरीके हैं पैसे कमाने के, हो सकता है थोड़ा दूर जाना पड़े, लेकिन ऐसा काम अब हम नहीं करेंगे जिससे कि हमारे पहाड़ निवस्त हों, हमारे पहाड़ों को नुकसान पहुंचे और ये सारी हरियाली गायब हो जाए, जिससे ना तो बर्फ गिरेगी, ना तो पेड़ पौधे होंगे, ना तो नदी तालाब झरने बहेंगे, ना ही फल होंगे, कुछ भी नहीं होगा, प्रकृति नष्ट हो जाएगी। इसीलिए तो पहाड़ों पर चारों तरफ धूल ही धूल नजर आती है। सबके बात ये समझ में आ गई और सब अपने गांव चले गए और सबने प्रण किया कि पहाड़ों पर धूल न जमे, इसमें वो किसी तरह से योगदान नहीं देंगे और पेड़ पौधे लगाएंगे और पहाड़ों को फिर से जीवंत और हरा भरा करेंगे। अच्छी कहानी थी ना बच्चों? मुझे मालूम है आपको भी ये कहानी समझ में आई और आप भी अपने चारों तरफ की हरियाली को बचा के रखिए, पेड़ लगाइए, पौधे लगाइए, जहां जहां हो सकता है लगाइए। हरी भरी धरती कितनी सुंदर लगती है, है ना? कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए। मेरा इंतजार करिए। अरे हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, तभी तो और लोग जुड़ेंगे हमारे इस कहानी के सफर में। अम्मू आएगी, आप सबको कहानी सुनाएगी। और भी कोई कहानी अगर आप सुनना चाहते हैं मुझसे तो लिख भेजिए, मैं ज़रूर कोशिश करूंगी आपकी इच्छा की पूरी पूर्ति हो। तो कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और फिर आऊंगी, तब तक के लिए टाटा।